फ्रेंड्स, कटिंग ग्रो करने के लिए दो बातों का ज़रूर ख्याल रखें। अगर आप ठंड के मौसम में कोई कटिंग को ग्रो करते हैं तो उसे ठंड से बचाना चाहिए। दूसरी तरफ अगर कोई भी कटिंग आप गर्मियों में तेज़ टेम्परेचर में ग्रो करते हैं तो हम उसे थोड़ी सी छाया वाली जगह पर रखते हैं, यानी कि दोनों ही रूपों में हम उस टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं। सर्दी है तो सर्दी से बचाते हैं और अगर गर्मी होती है तो उसे हम मॉइस्चर प्रोवाइड करते हैं या बड़े-बड़े पेड़ों की छाँव के नीचे रखते हैं ताकि इन पौधों की कटिंग को राइट अमाउंट में टेम्परेचर मिल, मिल सके और पौधे जो हैं वो हंड्रेड परसेंट ग्रो हो सके। Hello friends, once again welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी कुछ लो मेंटेनेंस प्लांट जिनकी कटिंग आप दिसंबर जनवरी में भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है अल्टरनेंथेरा का प्लांट। फ्रेंड्स, अल्टरनेंथेरा बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है जिसकी कटिंग आप दिसंबर जनवरी में भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। मेरे पास इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ है और ये पौधे मैंने हमेशा कटिंग से ही ग्रो करे हैं क्योंकि ये कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें गार्डन में लगाने से आपके गार्डन की ब्यूटी जो है वो एनहेंस होती है। इसे हेज भी की तरह भी आप ग्रो कर सकते हैं। तो अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी कुछ कटिंग्स ले ली है। कटिंग ग्रो करने से पहले मैं यहाँ पर पॉटिंग मिक्स जो है वो मैं शेयर कर देती हूँ। फ्रेंड्स, कटिंग ग्रो करने के लिए याद रखिए हमेशा वेल ड्रेन मिट्टी ले, यानी कि ऐसी मिट्टी जो हाथ में ले और बिल्कुल वो बिखरती चली जाए, जिसकी पोरोसिटी अच्छी होनी चाहिए, उसका ड्रेनेज भी काफ़ी अच्छा रहता है। पानी जो है वो ऐसी मिट्टी में अधिक टाइम के लिए रुकता नहीं है। इससे हमारे पौधे हों चाहे वो कटिंग हो, उनकी ओवरऑल ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चलती है। फ्रेंड्स, अपने मदर प्लांट से मैंने अल्टरनेंथेरा प्लांट की कुछ कटिंग्स ले ली हैं। मेरे पास इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ हैं फ्रेंड्स, तो मैं इसकी कुछ कटिंग ले लूँगी। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ये बहुत ही बड़ा पॉट है और मिट्टी इसमें मैंने ऑलरेडी डाल के रखी हुई है। मिट्टी भी मॉइस्ट ही रहती है क्योंकि सर्दियों में हमेशा जो मिट्टी है वो थोड़ी सी मॉइस्ट ही रहती है, ऑल द टाइम ड्राई बड़ी मुश्किल से होती है। तो यहाँ पर ये जितनी भी कटिंग्स मैंने ली है वो सभी इस वाले पॉट में लगा दूंगी। फ्रेंड्स, जो अल्टरनेंथेरा प्लांट होता है, चाहे वो सर्दी हो गर्मी हो, ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। एक से दो इंच की कटिंग भी अगर आप मिट्टी में लगा देंगे फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से ये सात से आठ दिन में ये पौधे की कटिंग ग्रो हो जाती है। और ये बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट होता है जिसे आपको छोटे कंटेनर में, हैंगिंग बास्केट में और इवन की अगर कुछ पॉट में लगा देंगे, इकट्ठे करके रख देंगे फ्रेंड्स कहीं पर भी, तो इसकी हैच भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। और इसके अलावा इसको लगाने से आपके गार्डन में कलर भी ऐड होते हैं और ये आपके गार्डन की ब्यूटी को और भी ज़्यादा एनहेंस करता है। तो यहाँ पर ये देखिए जितनी भी मैंने कटिंग्स ली थी वो सभी मैंने इस वाले पॉट में मैंने लगा दी हैं। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैं कटिंग टाइम टू टाइम लगाती रहती हूँ उन पौधों की ग्रोथ जो है फ्रेंड्स वो डोरमेंसी में भी बहुत ही अच्छे से चलती है। तो ये देखिए कितनी अच्छे से इसकी ग्रोथ जो है वो चल रही है। ये भी पौधे मैंने कटिंग से लगाए हुए थे, इनको मैं निकाल के बताती हूँ आपको। इनकी जड़ें बहुत ही अच्छे से इन्होंने पूरे पॉट को कवर कर लिया हुआ है। सर्दी गर्मी का इस पौधे पर खास फर्क नहीं पड़ता है अगर आप इन पौधों की कटिंग को डोरमेंसी में भी लगा देते हैं तो ये पौधे सर्दियों में भी, शीतलहर में भी ये पौधे बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं।
फ्रेंड्स नेक्स्ट है कोलियस। फ्रेंड्स कोलियस भी बहुत ही खूबसूरत कलरफुल प्लांट होता है, जिसकी कटिंग आप पूरा साल सर्दी गर्मी में लगा सकते हैं। इस पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाती है। और ये जितने भी पौधे मेरे आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये सभी मैंने कटिंग से ग्रो करे हुए हैं। और ऐसा नहीं है कि इतने सारे पौधे मैंने नर्सरी से ला कर ऐड करे हैं, मैं हमेशा टाइम टू टाइम पौधों को कटिंग से ग्रो करती रहती हूँ। ये पौधे की कटिंग आप चार चार से पाँच इंच की कोई भी कटिंग ले लीजिए, टिप की हेल्दी कटिंग ले लीजिए, किसी भी मिट्टी में रेत में लगा दीजिए फ्रेंड्स, ये हफ्ते के अंदर अंदर इस पौधे की जड़ें जो है वो डेवलप हो जाती है। और ये बहुत ही कलरफुल प्लांट है जिसे आप डिफरेंट डिफरेंट वेज में लगा सकते हैं। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं मैंने इसकी बहुत सारे पौधों को इन वेस्ट में मैंने ग्रो करके रखा हुआ है और एक पौधे को मैं निकाल के भी बताती हूँ, बहुत ही अच्छे से उसकी जो जड़ें हैं, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से उसकी जड़ें जो है वो बन चुकी हैं, जिसे मैं इन्हें इन वाले पॉट में मैं शिफ्ट कर दूँगी। तो इसी तरह से फ्रेंड्स कटिंग ग्रो करने का बेनिफिट ये मिलता है कि आपके पास बहुत सारी कलेक्शन हो जाती है जिसे आप डिफरेंट डिफरेंट वेज में लगा सकते हैं। मिक्स एंड मैच करके भी आप लगा दीजिए, इसकी हैंगिंग बास्केट भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है और पौधे आपके पास सालों साल बने रहते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है जेड प्लांट। फ्रेंड्स जेड भी एक परमानेंट ऑर्नामेंटल प्लांट होता है। ये एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है जो सर्दी गर्मी आप कभी भी इन पौधों को कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसकी भी छोटी छोटी कटिंग आप बहुत ही आसानी से कभी भी लगा दीजिए, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। और सकुलेंट होने की वजह से इन पौधों की वाटर की रिक्वायरमेंट भी इतनी नहीं रहती है। तो यहाँ पर ये देखिए, इस पॉट में मैंने कुछ कटिंग्स डाली थी, उनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। फ्रेंड्स कटिंग लगाने का बेनिफिट ये होता है कि हम उसे डिफरेंट डिफरेंट वेज में लगा सकते हैं। और जो आ, हमारा जेड प्लांट होता है फ्रेंड्स, इसकी टोपेरी भी बहुत अच्छी बनती है। इसको मन चाहिए आप शेप भी दे सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर ये देखते हैं, बहुत सारे मेरे पास जब पौधे रेडी हो जाते हैं, इन्हें मैंने अलग अलग स्टाइलिंग कर देती हूँ, अलग अलग शेप में मैंने लगा देती हूँ। इससे हमारे गार्डन की ब्यूटी और भी एनहेंस हो जाती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने कुछ लंबी लंबी इसकी रूट के साथ इसकी ब्रांचेज लेके इसे मैं इसे रिंग के साथ इस तरह से बांध दूंगी और जब ये पौधे घने हो जाएंगे तो एक बहुत ही प्यारी लुक आपके गार्डन को देंगे। तो आप इसी तरह से ज़रूर किया करें, पौधों की कटिंग को लगाते रहा करें। इससे हमारे पौधे हमारे गार्डन में बने भी रहते हैं, पौधों की ओवरऑल ग्रोथ भी अच्छे से चलती है और पौधों की कलेक्शन भी आप ज़्यादा कर सकते हैं। फ्रेंड्स रबर प्लांट भी एक बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है जिसे आप अंधेरी वाली जगह पर ग्रो कर सकते हैं और ये पौधे की ग्रोथ भी सर्दी गर्मी में बहुत अच्छे से चलती रहती है और ये पौधे की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। हालांकि इन पौधों की कटिंग को ग्रो होने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है, तो हमें gardening में हमेशा पेशेंस रखनी चाहिए और जो भी कटिंग आप लगाएं फ्रेंड्स उसको बार बार चेक नहीं करना चाहिए। इससे हमारी कटिंग्स को हवा लग जाती है, जिससे हमारी जो कटिंग है वो फेल हो जाती है। तो यहाँ पर ही आप देख सकते हैं, इसके मदर प्लांट से मैंने एक कटिंग को कट कर लिया हुआ। कटिंग वाली जगह पर वाइट सैप निकल रहा था इसलिए जब भी कटिंग को लगाने जाएं तो कोशिश करें आप उसके सैप को स्टॉप होने के बाद ही आप इसकी कटिंग को लगाएं। फ्रेंड्स, रबर प्लांट की को आप कटिंग से थ्रू लीव से इजीली प्रोपोगेट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, मैं इसकी कटिंग वाली जगह पर साफ फंजीसाइड लगा रही हूँ। अगर आपके पास साफ फंजीसाइड नहीं है तो आप इसकी जगह हल्दी का प्रयोग भी कर सकते हैं। इससे हमारी जो कटिंग है वो ख़राब भी नहीं होती है और इससे हमारी कटिंग जो है वो फास्ट ग्रो होती है। तो जितनी भी कटिंग्स हैं वो सारी मैं इस वाले पॉट में मैं लगा दूँगी। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। फ्रेंड्स, रबर प्लांट की कटिंग ग्रो बहुत अच्छे से हो जाती है, बट इसको थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है। तो यहाँ पर इसकी मैं अपडेट आपसे शेयर कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो कटिंग्स लगाई थी उनमें से मैं एक कटिंग को निकाल के आपको चेक करवाती हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आप ये देख सकते हैं, इसमें थोड़ी थोड़ी सी रूट्स जो है वो बन चुकी हुई हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। बस इस चीज़ का ध्यान रखें, आप बार बार इन पौधों की कटिंग को चेक मत करें। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग आप इस टाइम बहुत आसानी से ठंड में भी ग्रो कर सकते हैं वो है मॉन्स्टेरा प्लांट, और इसे स्विस चीज़ प्लांट भी कहा जाता है। और ये पौधे की केयर सेम होती है जिस तरह से हमारी मनी प्लांट की होती है, और सेम उसकी प्रोपोगेशन आप सिंगल लीव से कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने कहीं से कटिंग्स लाई थी जिसे मैंने इस इसे वाटर में डाल दिया था। अब ये देख सकते हैं इसकी रूट्स भी जो हैं वो बनना शुरू हो चुकी हैं। फ्रेंड्स, ये पौधे की कटिंग आसानी से सिंगल लीव से भी ग्रो कर सकते हैं। बस इसका नॉड एरिया लेके आप किसी किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, किसी भी पानी में आप डाल देंगे फ्रेंड्स तो ये पौधे बहुत आसानी से सात से आठ दिन में इनकी जड़ें बन जाती हैं। और इवन कि इन पौधों को अगर आप मॉस्टिक के साथ लगाएंगे तो इसके लीव्स का साइज़ भी बहुत बड़ा बड़ा हो जाता है, जिसमें कट्स रहते हैं, तो इस जो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने कुछ कटिंग जो इस वाले पॉट में मैंने लगाई थी, अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कितने अच्छे से उसकी ग्रोथ जो है वो चल रही है और हल्की हल्की इसकी इसकी जड़ें जो है वो बनना शुरू हो चुकी हुई हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी आप कभी भी किसी भी मौसम में बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है snake plant. Friends, snake plant की कोई भी वैरायटी हो, ये पौधे भी बहुत ही आसानी से आप ग्रो कर सकते हैं। और ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है जिसे आप इंडोर आउटडोर दोनों ही जगह ग्रो कर सकते हैं। और बेस्ट पार्ट ये है कि इनको डिफरेंट डिफरेंट वेज में आप प्रोपोगेट कर सकते हैं, कटिंग से भी कर सकते हैं, इवन की रूट डिवीजन से भी आप इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। और इसके अलावा फ्रेंड्स, आप इनको सिंगल लीफ से भी प्रोपोगेट कर सकते हैं। इस वाले वेस्ट में जैसे कि आप ये देख सकते हैं, मैंने इसकी एक लॉन्ग वाली वेराइटी थी वेरीगेटेड, उसके सिंगल लीफ से मैंने इसके छोटे छोटे हिस्से करके मैंने इस वाले वेस्ट में मैंने लगा दिया था। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं इसके नए नए पौधे भी जो हैं वो भी रेडी हो, हो गए हुए हैं। हालांकि जो वेरीगेटेड टाइप की लीव्स हम कट करके डालते हैं मिट्टी में प्रोपोगेट करने के लिए, उसके जो हमारे पौधे रेडी होते हैं फ्रेंड्स वो ग्रीन वाले ही आते हैं। यानी कि ऐसा नहीं है कि आप वेरीगेटेड डालेंगे तो आपको वेरीगेटेड मिलेंगे, उससे हमें ग्रीन ही मिलेंगे। तो ये ये एक्सपीरियंस तभी हम गेन कर सकते हैं जब हम उन पौधों के साथ कुछ वर्क करते हैं।
फ्रेंड्स नेक्स्ट है अगेव प्लांट। अगेव प्लांट भी लो मेंटेनेंस प्लांट होता है जिसकी ग्रोथ पूरा साल बहुत अच्छे से चलती रहती है। ये पौधे भी आप डिफरेंट डिफरेंट वेज में आप इनको प्रोपोगेट कर सकते हैं, थ्रू कटिंग से भी कर सकते हैं और इसके अलावा ये पौधे बहुत ही तेज़ी से बुशी भी हो जाते हैं जिनको रूट से सेपरेट करके भी आप इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट होते हैं। इन पौधों को ना ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, ना ही ये पौधे खाद मांगते हैं। तो ये पौधे भी आप थ्रू कटिंग से बहुत ईजिली प्रोपोगेट कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी एक छोटे से एक बेबी को मैंने कट करके मैंने इसे इस छोटे वाले पॉट में मैंने लगा दिया था। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कितने अच्छे से उसकी जड़ें जो है वो डेवलप हो चुकी हुई हैं। आप यकीन मानिए ये पौधे बहुत ही तेज़ी से फैलते हैं और बहुत ही जल्दी ये पूरे पॉट को कवर तो करते हैं, पॉट को तोड़ भी देते हैं। फ्रेंड्स अगेव प्लांट से मिलता जुलता एक और प्लांट है जिसे युक्का प्लांट कहा जाता है। इसकी भी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। ये पौधे भी पूरा साल बहुत ही अच्छी ग्रोथ करते हैं, बहुत ही लो केयर प्लांट होता है और इन पौधों को भी ना ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है, ना ही ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, जिससे आप आउटडोर इंडोर दोनों ही जगह ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसके मदर प्लांट से मैं इसके कुछ बेबीज़ प्लांट को निकाल कर लाई हूँ। तो आप चाहे इनकी कटिंग को भी कट कर सकते हैं या फिर रूट से भी इनके पौधे जो निकलते रहते हैं टाइम टू टाइम उनको भी सेपरेट करके अलग पॉट में लगा देंगे। तो ये भी पूर बहुत ही जल्दी पूरे पॉट को कवर भी कर लेते हैं और बहुत जल्दी ये पौधे ग्रो भी हो जाते हैं। और ये ऐसे पौधे होते हैं जिनकी कटिंग हर हाल में ग्रो हो जाती है।
फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है और आपको वो बहुत फ्री में मिल जाएँगी, वो है हमारा फाइकस पांडा का प्लांट। और ये जितने भी पौधे मेरे आप देख रहे हैं ये सभी मैंने कटिंग से ग्रो करे हुए हैं। इनके पॉट में मैंने कितनी ढेर सारी कटिंग जो है वो मैंने लगाकर रखी हुई है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इसके मदर प्लांट से मैंने इसकी कुछ कटिंग जो है वो कट कर ली है। आपको ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से और फ्री में आपको किसी भी रोड साइड एरिया में, पार्क एरिया में मिल जाएगी। तो आप बहुत आसानी से इन पौधों की कटिंग को लाएँ और किसी भी मिट्टी में, रेत में लगा देंगे। बहुत ही आसानी से सात से आठ दिन में ये पौधे जो है वो ग्रो हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, इसे मैं इस वाले पॉट में मैं जितनी जो मैंने कटिंग्स ली है मैं सबकी सब जो है वो लगा दूंगी। और यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, जितनी भी मैंने कटिंग इस वाले पॉट में मैंने लगाई थी वो देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ जो है वो चल रही है। और इसकी आ, कुछ मैं plants की कटिंग निकाल के भी आपको चेक कराती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए छोटी छोटी कटिंग्स और कितनी अच्छी अच्छी उसकी जड़ें जो है वो डेवलप हो चुकी हुई हैं। तो इसी तरह से आप एक पौधे से ढेरों पौधे थ्रू कटिंग से ग्रो करके आप इनके बना सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये मेरा एक डीआईवाई है जिसमें मैंने कुछ इसकी वंडरिंग ज्यू की कुछ कटिंग्स जो है वो मैंने डाल दी थी। और ये पौधे भी कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। और ये पौधे ऐसे पौधे हैं जिनकी कटिंग ना आपका जब भी मन हो ना, सर्दी हो गर्मी हो, कभी भी ग्रो करें, हर किसी पौधे के साथ ये पौधे मैच हो जाते हैं। छोटे छोटे कंटेनर में लगाएं, हैंगिंग बास्केट में लगाएं, चार से पाँच दिन में ये पौधे जो है आसानी से ग्रो हो जाते हैं। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। तो ये भी बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है। हालांकि सर्दियों में ये पौधे भी डोरमेंसी में चले जाते हैं, जहाँ जब अधिक ठंड होती है तो इसकी जो लीव्स होती हैं बिल्कुल रेडिश होना शुरू हो जाती हैं। अगर थोड़ा सा इंडोर रखें तो इनके जो कलर है वो मेंटेन रहेंगे। तो ये पौधे की कटिंग भी आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है लेडी पाम का प्लांट। लेडी पाम भी एक बेहद ही खूबसूरत ग्रीनरी फैलाने वाला प्लांट होता है, जिसको आप थ्रू कटिंग से या फिर रूट से सेपरेट करके भी आप इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। और इन ये पौधे लो टेम्परेचर में या फिर हाई टेम्परेचर में इन पौधों के ऊपर पिगमेंटेशन आ जाती है। सो इन पौधों को आप थोड़ी सी शेड में या फिर ह्यूमिडिटी वाली जगह पर रखें तो इन पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छे से चलती रहती है। बहुत ही जल्दी ये पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं और इसके छोटे छोटे बेबीज़ निकलते रहते हैं, जिनको टाइम टू टाइम अगर आप सेपरेट करें तो बहुत से फ्री के plants भी आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है डेफनबेकिया का प्लांट। डेफनबेकिया भी एक बहुत ही खूबसूरत ऑर्नामेंटल प्लांट होता है, जिसको थ्रू स्टेम कटिंग से आप बहुत आसानी से इस स्टेम पर भी ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये एक बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और इसकी स्टेम में काफ़ी मॉइस्चर रहता है। सो जब भी आप इस पौधे की कटिंग को ग्रो करें, किसी भी मिट्टी में लगाएँ, रेत में लगा दीजिए, बस पानी का ज़रूर ध्यान रखें, इसकी मिट्टी को थोड़ी सी ड्राई बेसिस पर रखें तो इस पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से 10 से 12 दिन में इनके नए नए पौधे जो है वो तैयार हो जाते हैं।
तो यहाँ पर ये।
देखिए मैंने इसके मदर प्लांट से एक स्टेम को कट करा था, जिसे मैंने इस वाले पॉट में मैंने लगा दिया था। नेक्स्ट आप इसकी अपडेट भी देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सात से आठ दिन में इस पौधे की जड़ें जो है वो बनना शुरू हो जाती है और ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट होता है जो पूरा साल आपके गार्डन में बना रहता है। थ्रू कटिंग से आप इनके भी नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है पर्पल हार्ट का प्लांट। पर्पल हार्ट भी बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है, जिसको आप कभी भी इनकी छोटी छोटी कटिंग लेकर किसी भी मिट्टी में लगा देंगे तो ये पौधे की कटिंग भी बहुत ही आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाएगी। फ्रेंड्स इस इसी तरह से हम बहुत से ऐसे लो मेंटेनेंस प्लांट हैं जिनकी कटिंग आप कभी भी किसी भी मौसम में सर्दी गर्मी लगाएँ तो ये पौधे की कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। आई होप आज की वीडियो सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.